दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं देवेश। दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों पर मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी के अभी। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि भूटान के प्रधानमंत्री भारत तो आए हैं, लेकिन उनसे निपटने के लिए आचार्य चाणक्य ने हमें कौन सा रास्ता दिखाया हुआ है। तो भैया जी Sharad Pawar साहब ने कितनी इंपॉर्टेंट बात कही है। गुरुदेव ने कहा है, मोदी जी के गुरु हैं, लेकिन राहुल गांधी को आज तक समझ में नहीं आएगी। तो भाई साहब Elon Musk ने भैया जी ऐसा मस्का लगाया है जिसके आगे दुनिया का हर मस्का फैल है। भाई साहब New York times को भैया जी उसकी औकात दिखा दी है। तो भैया जी अफ्रीका ने भारत को बहुत अच्छा ऑफर दिया है। अफ्रीका के नए देश ने क्या सुविधाएं दी हैं चर्चा करेंगे। निफ्टी IT index को लेकर बहुत बुरी Report आई है, रेवेन्यू काट दिया है भाई साहब उनका। निफ्टी IT का जो चार्ट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट मुकाम पर खड़ा हुआ है। चार्ट एनालिसिस करेंगे, वो हमारे स्टूडेंट्स के भी काम का रहने वाला है। तो ये जो हर घटनाक्रम है वो एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा। आनंद के साथ video देखिएगा। साथ में आगामी हनुमान प्राकट्योत्सव के अवसर पर 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट मिल रहा है हमारे तीनों Atmanirbhar investor futures and option course पर ज्वाइन करने के लिए लिंक इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्लिक कीजिए। व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपको कोड देना है। जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। ये वही महालक्ष्मी जी हैं भैया जी जिनकी हर जगह चलती है। आप हॉस्पिटल में चले जाओ, मंदिर में, मस्जिद में, गिरजाघर में, गुरुद्वारे में, सब जगह आपको पैसा से ही काम करवाया जाता है। इसलिए इनकी कृपा सबसे पहले चाहिए है। अगर ये ना हो तो सब चीजें, सब दरवाजे तुरंत बंद हो जाएंगे। आपको पता है, हम तो बस केवल रिवाइज करवा रहे हैं आपके लिए। इसी बीच भाई साहब भूटान के पीएम भारत आ रहे हैं। आने के पहले इन्होंने उल जलूल बकवास करी है, खुद भैया बात से पलट गए। पहले बोले कि चीन ने हमारी कोई जमीन नहीं दाबी है, डोकलाम से चीन का कोई लेना देना नहीं है। अब बोल रहे हैं कि डोकलाम को लेकर हमारी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं आया। अरे भैया जी, बोलने के पहले थोड़ा दिमाग का इस्तेमाल कर लिया करो। मतलब क्या दिक्कत है तुम्हारे साथ, किस बात का असमंजस है आपको? तो दोस्तों आपके सामने है आचार्य चाणक्य ने जो चंद्रगुप्त मौर्य को पढ़ाई हुई है छह डिप्लोमेटिक पॉलिसीज, उनमें से एक है न्यूट्रलिटी। तो ये जो न्यूट्रलिटी की पॉलिसी है उस पर चल रहा है कौन? भूटान। क्योंकि भूटान को पता है छोटे आकार का कमजोर देश है, दो बड़े बड़े देशों के बीच फंसा हुआ है, इसलिए उसको न्यूट्रल रहना पड़ेगा तभी वो बचेगा। तो भैया जी उनकी पॉलिसी तो समझ में आ गई, वो तो आचार्य चाणक्य के बताए रास्ते पर चल रहे हैं। तो हम क्या करेंगे? तो हमारे पास ऑप्शन है वॉर का, युद्ध की तैयारी करने का और ड्यूअल डीलिंग का, डबल डीलिंग का। तो हम क्या कर रहे हैं, वॉर तो अभी कर नहीं रहे हैं, युद्ध की तैयारी चालू है, लेकिन साथ में डबल डीलिंग करना है। डबल डीलिंग क्या होती है? डबल डीलिंग ये है कि मान लो हमें चीन से निपटना है, तो आचार्य जी ने बताया है हमें कि चीन से लड़ना है तो भैया चीन के साथ लड़ाई की तैयारी करो, लेकिन आस पड़ोस के और जितने भी देश हैं उनके साथ अलायंस बनाओ, दोस्ती बनाओ। देखो दिक्कतें आएंगी तभी तो अलग देश है। अगर मान लो भूटान के साथ कोई दिक्कत नहीं होती तो, तो वो हमारा देश का राज्य बन जाता ना। उसका एक स्वतंत्र अस्तित्व है, तो उसको स्वीकार करते हुए डबल डीलिंग का सिद्धांत पालन करते हुए अलायंस बिल्ड करना चाहिए। देखो आप अलायंस की जो हमें पद्धति है वो आचार्य चाणक्य ने बताई हुई है। तो समय समय पर इसी तरीके से हम आचार्य चाणक्य की जो स्ट्रेटजीज है वो कवर करते रहेंगे, क्योंकि ये जो रणनीतियां हैं ढाई हजार साल पहले ये बताई गई थी, लेकिन आज में और भैया आगे आने वाले ढाई हजार सालों तक और अनंत काल तक ये रणनीतियां काम करती रहेंगी। इनके अलावा कोई ज्ञान है ही नहीं भाई साहब दुनिया में। अब भाई साहब आप Sharad Pawar साहब देख लीजिए, मोदी जी ने खुद बोला है कि ये तो मेरे गुरु हैं भाई साहब, तो गुरु हैं तो गुरु वाली बात भी करिए। इन्होंने कहा है कि ये राहुल गांधी बोले पागल हो गया है। बोले क्यों? बोले जेपीसी की डिमांड काहे कर रहे हो, मत करो जेपीसी की, क्योंकि जेपीसी अगर बनेगी भी तो बीजेपी का बहुमत है, बीजेपी के ही ज्यादा मिनिस्टर पहुंच जाएंगे, ज्यादा लोग सदस्य पहुंच जाएंगे जेपीसी में, क्या जांच पड़ताल होगी। इसलिए सुप्रीम कोर्ट और सेबी जो जांच पड़ताल कर रहा है वो बहुत बढ़िया है। तो हमने कहा पवार साहब से कि भैया आपको तो समझ में आ गई, जरा राहुल गांधी को भी खोपचे में ले जाके समझा दो कि भैया जी कुछ और समझ में आए ना आए, इतनी बात समझ लो कि जांच चल रही है, सेबी और सुप्रीम कोर्ट जांच कर रहे हैं और पवार साहब की दुनिया सुनती है। भैया अमेरिका को भी बता दो, यूरोप को भी बता दो कि जांच चालू है, परेशान मत हो। लेकिन साथ में पवार साहब ने एक बहुत अच्छी बात कही कि साहब जो वीर सावरकर थे वो वीर इसीलिए थे, क्यों? क्योंकि समय से पहले उन्होंने एक मंदिर का निर्माण कराया था रत्नागिरी में, और उस मंदिर में दलित पुजारी को नियुक्त किया था। तो हमारा जो समाज है उसमें अलायंस बिल्ड करना है तो वो बातें करने से नहीं होगा, वो तभी होगा जब समाज के सभी अंगों को प्रतिनिधित्व मिले, रिप्रेजेंटेशन मिले। और ये रास्ता वीर सावरकर ने हमें करके दिखाया था। तो भैया जी चलना है उसको। और अलायंस बिल्डिंग देश के लेवल पे, पार्टी के लेवल पे तो बाद में होगा, पहले हम सभी को अपने अपने परिवारों के लेवल पे अलायंस बिल्ड करना होगा। परिवारों से मिलके देश बनता है भाई साहब, परिवारों, रिश्तेदारों, दोस्तों, मित्रों से अलायंस बिल्ड करना होगा भाई साहब। बिना अलायंस के कुछ नहीं हो सकता भैया जी, ये बात पक्की है। अब भाई साहब Elon Musk ने क्या बोला है, वैसे कुछ नई बात तो नहीं है, जो आप कह रहे थे वही बात कही है। क्या कहा है इन्होंने कि ये न्यूयॉर्क टाइम्स बोले डायरिया का शिकार है, बोले जो उल्टी करते रहते हैं, ये थोड़ी कोई न्यूज़पेपर है, ये तो प्रोपेगेंडा चैनल है। इन्हीं की उल्टी जो कि कह रहे हैं मस्क साहब, हमारे अखबार रबड़ी की तरह चाटते हैं रोजाना। न्यूयॉर्क टाइम्स में छपा है, बिना हेडलाइन बदले, बिना टेक्स्ट पढ़े सीधा छाप दो भैया जी। ऑटोमेटिक फीड आती है, ऑटोमेटिक फीड आती है, वो लिखते भी हैं। आप अगर कोई न्यूयॉर्क टाइम्स का लेख पढ़ो तो नीचे लिखा होगा कि भैया जी ये फीड जो है न्यूयॉर्क टाइम्स से आई है, हमने इसका कुछ नहीं बदला है। हमारे अखबार कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करते। न्यूयॉर्क टाइम्स की Report को बढ़ाते जाओ आगे, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ आगे। New York Times, Wall Street Journal, जो उन्होंने कहा वही सत्य है। ये प्रोपेगेंडा चैनल है भैया जी। इसलिए Elon Musk ने इनका जो वेरीफाइड बिजनेस का जो चेक बॉक्स लगा था वो खत्म कर दिया भाई साहब। अब पैसा दो तब मिलेगा। अब जो कह रहे हैं हम जे कर लेंगे, हम वो कर लेंगे, जो करना है वो कर लो, लड़ लो Elon Musk से भैया जी, फुर्सते में हो तो। पॉइंट जाहिर बड़ा वाला कि ये सब देश कहते रहते हैं कि भारत का बेड़ा गर्क हो गया, भारत का बेड़ा गर्क हो गया। तो भैया जी अमेरिकन संस्था है एस एन पी, उसकी Report आई है, उनका पीएमआई इंडेक्स आया है भाई साहब। ये पीएमआई कोई अखबारों में नहीं निकला है, जो सॉफ्ट फ्लोर में फैक्ट्रियों में काम करने वाले परचेजिंग मैनेजर होते हैं उनके कॉन्फिडेंस का इंडेक्स है कि उनको अपनी फैक्ट्री में कितना भरोसा है भविष्य के बारे में। तो आप देख लीजिए तीन महीने के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है पीएमआई इंडेक्स। मतलब सप्लाई चेन की जो प्रॉब्लम थी वो कम हो रही है, हमारा जो कॉस्ट है, जो इन्फ्लेशन है वो काबू में आ रही है। अब यहाँ पे कोई हम पत्थर की लकीर नहीं खींच रहे भाई साहब, ये चीज ऊपर नीचे होती रहती है भाई साहब, समय काल के अनुसार पीएमआई इंडेक्स ऊपर नीचे होता रहता है। हमें क्या तय करना है कि अधिकांश समय हम ऊपर रहें ताकि हमारा एवरेज पीएमआई इंडेक्स ऊपर जाता चला जाए। तो ये प्रयास हमारा रहना चाहिए। उसके लिए मोदी सरकार समय समय पर रिफॉर्म्स करती रहती है। अब भैया जी आपके ऊपर है, आपको रंगीले राजन की बात माननी है तो वो अमेरिका में बैठ के Report छापते हैं, या आप एस एन पी की बात मान लो, ये भी अमेरिका में एसी की हवा खा रहे हैं तो इनकी बात मान लो, आपके ऊपर है भाई साहब। इसी बीच भाई साहब देखिए Ghana, ये जो देश है अफ्रीका का देश है। आप में से कई लोग पूछते हैं कि यार साउथ के राज्यों में ऐसा क्या है कि वो आगे निकल जाते हैं, तो भैया वो आगे निकलने वाले काम करते हैं। देखो आप, Ghana ने सीधा तमिलनाडु से कहा है, मदुरई से, आ जाओ भाई साहब आ जाओ। उनकी जो सुविधाएं हैं वो पूरे इंडिया के लिए हैं, लेकिन वो फोकस कर रहे हैं तमिलनाडु पे, तमिलनाडु के ट्रेडर्स पे, तमिलनाडु के इंडस्ट्रियलिस्ट पे कि आपका स्वागत है हमारे देश में, टैक्स हॉलीडे, जीरो टैक्स।
आप जो भी मशीनरी लेके आओगे जीरो टैक्स, आप तो आ जाओ बस, आपसी व्यापार बढ़ाओ। तो इस तरीके से आप बताओ कि तमिलनाडु आगे नहीं बढ़ेगा तो क्या बिहार आगे बढ़ेगा भैया जी? उनको तो भैया जी कानून व्यवस्था नहीं संभाल पा रहे वो। पश्चिम बंगाल बढ़ेगा, उनका तो भैया जी आग लगी हुई है वहां पे। तो न्याय व्यवस्था होना चाहिए और जो लीडरशिप है वो अच्छी होना चाहिए, पॉइंट है जे। और तमिलनाडु के बारे में हम बार बार बोलते हैं, इनफैक्ट तमिलनाडु नहीं पूरे साउथ इंडिया के बारे में बोल रहे हैं हम ये बात कि ये लोग जो है इनमें अच्छा ही ये है कि पार्टी बदलती है सत्ता में लेकिन पॉलिसी नहीं बदलती। ये लोग फालतू में इंडस्ट्रियलिस्ट को, धंधों को परेशान नहीं करते, इसलिए ये सफल हैं। हमारे यहाँ तो भैया जी इंडस्ट्री के पीछे पड़ जाते हैं, अरे आप छोड़ दो, सब छोड़ दो। आपने कभी सुना है कि साउथ इंडिया के कोई लीडर अडानी को गाली दे रहे हैं, अंबानी को गाली दे रहे? कभी नहीं देते वो, वो बेवकूफ थोड़ी हैं। ये काम उत्तर भारत की कांग्रेस ही करती है भाई साहब, इसलिए कांग्रेस निपट गई साउथ इंडिया में। अब केरला में बचे हुए थोड़े बहुत। पॉइंट क्या है कि हमें यही सीखना है कि भैया जी इंडस्ट्री को परेशान मत करो, बिजनेसमैन को भैया वो शांति से धंधा करने दो, वो खुद के लिए भी पैसा कमा के देंगे और रोजगार भी पैदा करेंगे। इसी बीच भाई साहब IT sector बहुत बुरी Report आई है, बोले सात से आठ परसेंट बोले रेवेन्यू कट जाएगा, कमाई कटेगी तो भैया जी हो सकता है प्रॉफिट भी कट जाए, एक साल में ये बुरी हालत हो सकती है। बोले क्यों? बोले इसलिए कि अमेरिका में मंदी आ रही है, कंपनियां अपना खर्चा कम कर रही हैं, कॉस्ट कम कर रही हैं, पैसा बचा रही हैं। तो बात सही है, हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, कॉस्ट कटिंग तो होगी, लेकिन इस दौरान जो कंपनियां अपना सिस्टम मजबूत कर लेंगी वो कंपनियां बाउंस बैक भी जल्दी से करेंगी। सस्ते दाम पर अच्छा काम करवाने की ताकत Indian IT industry में है। तो इंडस्ट्री अगर रिकवर मारेगी आगे चल के भविष्य में तो हमारी IT industry भी रिकवरी मार सकती है। ये बात बोल रहे हैं हम, दो से तीन सालों का व्यू बोल रहे हैं हम। बीच बीच में आप चार्ट देख लो भाई साहब, बीच बीच में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, इस इंडेक्स में भी आते हैं भाई साहब। यहां आप ध्यान दीजिए कि बिल्कुल इस लाइन पे तो पुराना सपोर्ट है भैया, पुराना सपोर्ट है, ये पुराना सपोर्ट है। इसके बाद सपोर्ट कहाँ पे? ये बहुत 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 मजबूत सपोर्ट है पच्चीस हजार पे, पच्चीस हजार पे बहुत मजबूत सपोर्ट है। अगर जे टूट गया तो भैया बेड़ा गर्क हो जाएगा, गई भैंस पानी में, लुटिया डूब गई, सब मान लेना आप। लेकिन जब तक ये सपोर्ट होल्ड हो रहे हैं तब तक चिंता किस बात की भाई साहब, चिंता किस बात की। दूसरा आप देखिए एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार यहाँ से इस सपोर्ट से टप्पा खाया है, और अभी जिस सपोर्ट से है उससे पहली बार यहाँ टप्पा खाया था और दूसरी बार यहाँ टप्पा खाया था। तो अब हमें पहले तो यही देखना है कि पहले ये सपोर्ट होल्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अभी उसी सपोर्ट से टप्पा खाने का प्रयास चल रहा है। दूसरा आप रेजिस्टेंस देख लो, ये रेजिस्टेंस है भाई साहब, ये रेजिस्टेंस है, देख लो, ये रुकावट है। इसी रुकावट में पिछली बार फेल हुआ था, इसी में यहाँ फेल हुआ है। तो लोग मरते कैसे हैं? टीवी में खरीदारी की रिकमेंडेशन कब आएगी? टीवी में यहाँ चर्चा करेंगे, वो खरीदो खरीदो खरीदो, हर बार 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 यही बोलेंगे, खरीदो खरीदो खरीदो। यहाँ कोई नहीं बोलेगा, यहाँ नहीं बोलेंगे, यहाँ तो वो बोलेंगे बेचो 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 बेचो। इसलिए हम आपको पढ़ाए हुए हैं दो साल पहले कि टीवी के चक्कर में रहोगे तो आप बेचने के टाइम पे खरीदोगे, खरीदने के टाइम पे बेचोगे। ध्यान रखिए, दुनिया में सबसे बड़ी एक्सपर्ट जे हैं भैया जी, चार्ट महालक्ष्मी जी। उनके बाद आपका नंबर आता है। घर में जाके दर्पण में अपना चेहरा देख लीजिए, उससे बड़ा एक्सपर्ट आपको दुनिया में नहीं मिलेगा। स्वयं चार्ट पे देखिए भाई साहब कि यहाँ से टप्पा खाया हुआ है तो यहाँ से टप्पा खाएगा, इस बात की संभावना है। अगर संभावना टूटी तो यहाँ से टप्पा खा सकता है, नहीं तो फिर यहाँ से टप्पा खाएगा। तो यहाँ आपने खरीदने के विचार से देखना है, और अगर ये टूट जाता है तो भैया नेगेटिव व्यू बन जाता है। टीवी वाले कभी नहीं बोलेंगे भैया कि यहाँ खरीदो, कभी नहीं बोलेंगे वो, क्योंकि यहाँ वो खुद खरीद रहे, क्योंकि यहाँ वो खुद खरीद रहे। दिक्कत इस बात की है, इसलिए उनके साथ हमें खरीदना, जब वो कहते हैं कि ये खरीदो बेचो, तब नहीं खरीदना बेचना। जब वो एक्चुअली खरीद बेच रहे हैं तब हमें उनके साथ खरीदने बेचने में मदद करेंगी स्वयं श्री महालक्ष्मी जी। यही अंतर है एक अनाड़ी और खिलाड़ी में। अब दोस्तों यदि आप शेयर मार्केट में एंट्री करना चाहते हैं तो ध्यान से सुनिएगा, यहाँ किस्मत का कोई खेल नहीं है भाई साहब, कोई खेल नहीं है। ये काबिलियत का तमाशा है, काबिलियत का तमाशा है। काबिलियत भी पेशवा बाजीराव वाली। लोग वाग हमसे कहते हैं कि तुम्हें बाजीराव की स्ट्रेटजी बहुत आती है तो तुम काहे खुद इंप्लीमेंट नहीं कर रहे, तुम तो भैया जी बहुत बड़े तुर्रम बनते हो। अरे हमने कहा हम तो तुर्रम नहीं बनते हैं, हम तो साधारण से शिक्षक हैं, और साधारण से शिक्षक प्रेरणा प्राप्त किए बैठे हैं आचार्य चाणक्य से। आचार्य चाणक्य ने धनानंद की सभा में बोला था, राज्यसभा में, सम्राट धनानंद मगध सम्राट। आचार्य चाणक्य ने सिर्फ इतना कहा था धनानंद से कि सिकंदर खड़ा है, चलो निपटते हैं भैया जी बॉर्डर पे जाके उससे। धनानंद ने कहा तुम क्या साधारण से शिक्षक हो, निकल जाओ मेरी राज्यसभा से। तो आचार्य चाणक्य ने सिर्फ एक छोटी सी बात कही थी कि शिक्षक कभी भी साधारण नहीं होता राजन, शिक्षक कभी भी साधारण नहीं होता राजन, प्रलय और निर्माण उसकी गोद में खिला करते हैं। तो हम आचार्य चाणक्य नहीं है, लेकिन उनसे प्रेरणा प्राप्त करके ही हमने ये सारे कोर्स बनाए हैं। आप सीखिए, पक्के से लाभ होगा और लोगों को हो रहा है। साथ में यदि आप शेयर मार्केट की गिरावट में या शेयर मार्केट वहीं का वहीं रहे तो पैसा कमाना है तो आप ज्वाइन कर लीजिए आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स। ध्यान दीजिए, कोई नहीं बताएगा ये बात। फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस का जो आविष्कार है वो स्वयं आचार्य चाणक्य ने किया था। अर्थशास्त्र में फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस वायदा बाजार का उल्लेख मिलता है, इसलिए उन्हीं की स्ट्रेटजी आपको पैसा कमा के देगी फ्यूचर्स एंड ऑप्शन के माध्यम से। तीनों कोर्स एक से बढ़कर एक हैं, आपको बना देंगे सबसे बड़ा। इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कीजिए। 50% डिस्काउंट के लिए आपको कोड देना होगा व्हाट्सएप पर लिखकर जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। जैसे ही कोड देंगे डिस्काउंट तुरंत एप्लीकेबल हो जाएगा। video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।